हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। जैसे कि आपको पता है कि हमने lucent gk की सीरीज शुरू की हुई थी और हम इस बुक को लाइन टू लाइन पढ़ रहे थे। तो चलिए आज है हमारा लेक्चर नंबर फोर और आज हम पढ़ेंगे Buddhist text and Jain text. तो हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था हिंदू टेक्स्ट के बारे में। तो ये सारे किसके अंदर आते हैं? ये आते हैं रिलीजियस टेक्स्ट के अंदर, यानी कि जो धर्म से रिलेटेड हैं, यानी कि धर्म किसी धर्म से लिए गए हैं और उसमें हमें हिस्ट्री के बारे में पता चलता है। तो चलिए आगे स्टडी करते हैं Buddhist text and Jain text. Buddhist text, देखिए बुद्धिस्ट टेक्स्ट जो है उसे दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। कैसे? एक है पाली टेक्स्ट और दूसरा है अनुपाली टेक्स्ट। इन्हें क्या, किस बेसिस पे डिफरेंशिएट किया है? देखिए इन्हें लैंग्वेज के बेसिस पे डिफरेंशिएट किया है। पाली टेक्स्ट मतलब वे टेक्स्ट जिन्हें पाली भाषा में लिखा गया है और अनुपाली टेक्स्ट जिन्हें संस्कृत या किसी और भाषा जैसे कि प्राकृत में लिखा गया है। तो इन्हें लैंग्वेज के बेसिस पे डिफरेंशिएट करते हैं। अब जो पाली टेक्स्ट है उसके अंदर कौन-कौन से टेक्स्ट आते हैं? देखिए एक तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट बुद्धिज़्म का आपने पढ़ा होगा ना, त्रिपिटक, जो तीन किताबें हैं, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक, ये तीनों की तीनों आती हैं पाली टेक्स्ट के अंदर। एक आती है दीपवंश, महावंश और मिलिंद पनाहो। उसके बाद सेकंड इज अनुपाली टेक्स्ट। इसके अंदर कौन-कौन से हैं जो कि संस्कृत में लिखे गए हैं, जैसे कि एग्जाम्पल दिव्यवदान, आर्य मंजूश्री मुलकपा और ललित विस्तार। तो इन्हें ब्रीफ में पढ़ते हैं, यानी कि इनके अंदर क्या-क्या दिया गया है और इनके अंदर क्या-क्या हिस्ट्री के बारे में बताया गया है, कौन से किंग के बारे में। ये देखिए पाली टेक्स्ट की त्रिपिटक इम्पॉर्टेंट है, दीपवंश, महावंश और मिलिंद पनाहो, ये सारे के सारे इम्पॉर्टेंट टेक्स्ट हैं। और त्रिपिटक, त्रि मतलब थ्री, तीन, तो ये इन तीनों कौन सी कम बुक है इनके अंदर? थ्री मतलब तीन, यानी कि तीन बुक्स के कॉम्बिनेशन को क्या कहते हैं हम? त्रिपिटक कहते हैं। कौन कौन सी? एक है विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। तो ये कब लिखी गई थी? विनय पिटक और सुत्त पिटक है ये तो फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल के दौरान ही लिख दी गई थी। कब? जो कि राजगृहा में हुई थी 483 बीसी में। लेकिन जो अभिधम्म पिटक है ना, ये बाद में लिखी गई थी, ये थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल के दौरान लिखी गई थी, जो कि कहाँ पे हुई थी? पाटलिपुत्र बिहार में 250 बीसी में। जो त्रिपिटक है वो हमें बताती है उस टाइम पे India की सोशल और रिलीजियस कंडीशंस कैसी थी। कब? द सेंचुरीज बिफोर क्रिस्ट, यानी कि बीसी से पहले, ठीक है। उसके बाद द विनय पिटक। विनय पिटक के अंदर क्या क्या बताया गया है? जो डिसिप्लिनरी रूल्स होते, रेगुलेशंस होते हैं ना मोनेस्टिक लाइफ के, उनके बारे में बताया गया है।
तो हम बुद्धिस्ट काउंसिल के बारे में भी पढ़ लेते हैं क्योंकि ये इम्पोर्टेंट होती है और हर पेपर में आती है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है फोर बुद्धिस्ट काउंसिल जो कि हुई थी। वैसे तो बहुत सारी हुई थी, लेकिन हमें सिर्फ यही याद करनी है क्योंकि यही पेपर में पूछी जाती है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। यानी कि कौन सी हुई थी, कब हुई थी और कहाँ पे हुई थी और चेयरमैन कौन था, यानी कि इसका नेतृत्व किस ऋषि ने किया था और किसने करवाई थी। तो द फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल कब हुई थी? 483 बीसी में हुई थी। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पे हुई थी? राजगृहा में। किस चेयरमैन कौन थे? महाकश्यप जी और रॉयल पैट्रन अजात शत्रु जी ने करवाई थी। इसमें क्या लिखा गया था? ये शुरू की दो किताबें विनय पिताक और सुत्त पिताक, ये दोनों किताबें इसी में लिखी गई थी जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट हैं। सेकेंड काउंसिल हुई थी वैशाली में 383 बीसी में। इनके चेयरमैन थे सब कामी जी और रॉयल पैट्रन थे कालाशोका जी। कालाशोका किंग है ना वो। थर्ड काउंसिल हुई थी 250 बीसी में जो कि पाटलिपुत्र में हुई थी। किस किंग के दौरान हुई थी? अशोका किंग ने करवाई थी, किंग अशोका ने, और चेयरमैन थे Moggaliputta Tissa. Fourth Buddhist council हुई थी 72 एडी में। कहाँ पे हुई थी? कुंडलवन कश्मीर में हुई थी और इनके चेयरमैन कौन थे? वासुमित्र एंड अश्वघोषा। और इन किस किंग ने करवाई थी? कनिष्क किंग ने करवाई थी। और इसी के दौरान जो बुद्धिज्म है उसके दो दो में डिवाइड हो जाती है, कौन कौन से? एक हीनयान और महायान में। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इज सुत्त पिताक जो है वो तीनों पिताकों में सबसे लार्जेस्ट है। Then it is the Ambattha Sutta जो है दिग निकाय का, दिग निकाय मतलब देखिए फ्रेंड्स पार्ट, यानी कि जो अम्बथा सुत्ता का दिग निकाय है सुत्त पिताक का, उसके अंदर क्या लिखा गया, उसके अंदर दी गई है डिस्क्रिप्शन किसका, जो क्षत्रिय होते हैं उनके ब्लड प्योरिटी का और उनकी प्राइड का, यानी कि वो कितने महान होते हैं, हार नहीं मानते, उनके बारे में बताया गया है। जो अंगुत्तर निकाय ऑफ सुत्त पिताक के अंदर 16 महाजनपद के बारे में बताया गया है। और जो जातक है किसका, खुड्डका निकाय का, उसके अंदर 549 फोक, फोक टेल्स हैं किसकी, प्रीवियस बर्थ की गौतम बुद्धा जी की। उसके बाद ये सारा इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, सिर्फ इतना है जो जातक है उसके उसमें क्या क्या बताया गया है, रिलीजियस और कल्चरल टेक्स्ट जो कि उस बताती है कि सोशल और इकोनॉमिक कंडीशंस कैसी थी उस टाइम पे। देन अभिधम्म पिताक, अभिधम्म पिताक में क्या बताया गया है, डॉक्ट्रीन्स बताई गई है, यानी कि टीचिंग्स, जो बुद्धा ने टीचिंग्स दी थी ना Gautama Buddha जी ने, कि हमें क्या क्या टीचिंग्स फॉलो करनी चाहिए लाइफ में, कैसा होना चाहिए एक इंसान को, उसे अच्छे काम करते रहना चाहिए, गरीबों की मदद करनी चाहिए, किसी में भेदभाव नहीं करना चाहिए, ये सारी की सारी टीचिंग्स किस में लिखी है, अभिधम्म पिताक में लिखी है।
उसके बाद दीप वंशा एंड महावंशा, ये दोनों किताब टेक्स्ट हैं, ये किसके अंदर, ये कब लिखे गए थे? फिफ्थ सेंचुरी एडी में लिखे गए थे। देखिए ये जो दोनों टेक्स्ट हैं ये श्रीलंका में लिखे गए थे, लेकिन ये India की हिस्ट्री पे भी फोकस करते हैं, जो कि उस टाइम पे कौन रूल कर रही थी, मौर्यन डायनेस्टी रूल कर रही थी ना, तो ये उसके बारे में भी बताते हैं। जो ओरिजिनली द मिलिंद पनाहो, मिलिंद पनाहो जो बुक है उसको क्या कहते हैं, क्वेश्चंस ऑफ मिलिंद। जो मिलिंद किंग था, इंडो ग्रीक रूलर जिसका नाम था मिनेंडर, वो उसके मन में देखिए बहुत सारे प्रश्न थे, फिलोसफिकल प्रश्न, यानी कि मैं कौन हूँ, मेरा क्या एम है, ये सब कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, मेरे साथ ही क्यों हो रहा है। होता है ना फिलोसफिकल प्रश्न हमारे दिमाग में कई बार, यानी कि हमारा एम क्या है, मोटिव क्या है, हम क्यों पैदा हुए हैं, ये सब। तो उसके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस थे, तो उन्हें एक बुद्धिस्ट मॉन्क मिले जिनका नाम था नागसेना। तो उन्होंने उससे अपने प्रश्न पूछे, उन्होंने सारे जवाब दे दिए। तो ये बुक जो है मिलिंद पनाहो, ये बेसिकली उसके क्वेश्चन और आंसर्स के ऊपर ही लिखी है। और थोड़ा बहुत किसके बारे में बताया गया है, सोशल और रिलीजियस लाइफ, और थोड़ी बहुत इकोनॉमिक लाइफ किसकी, नॉर्थ वेस्ट India की। और उसमें बताया गया है फॉरेन ट्रेड के बारे में भी, यानी कि India का व्यापार कैसे होता था दूसरे देशों के साथ, उसके बारे में भी बताया गया है। उसके बाद आते हैं अनुपाली टेक्स्ट। अनुपाली टेक्स्ट कौन से, संस्कृत टेक्स्ट, यानी कि जो संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं। The main important उसके अंदर कौन कौन से हैं, दिव्यवदान, आर्य मंजूश्री मुलकपा एंड ललित विस्तार। दिव्यवदान के अंदर क्या लिखा है, इसके अंदर बताया गया है मौर्यन किंग्स, जो मौर्यन किंग्स थे और शुंग किंग थे ना, उनकी लाइफ के बारे में बताया गया है, और Gautama Buddha जी की लाइफ के बारे में भी बताया गया है। The political events of pre Mauryan period, यानी कि प्री मौर्यन मतलब मौर्यन डायनेस्टी आई थी उससे पहले जो डायनेस्टी रूल कर रही थी India पे, वर्धन डायनेस्टी, उसके बारे में भी बताया गया है। और सबसे ज़्यादा किसके बारे में बताया, जो किंग थे हर्षवर्धन, वर्धन डायनेस्टी के, उसके बारे में बताया गया है। किसमें, इस टेक्स्ट में, आर्य मंजू श्री मुलकपा टेक्स्ट में। ललित विस्तार के अंदर क्या बताया गया है, इसके अंदर बताया एक्ट्स ऑफ Gautama Buddha, यानी कि Gautama Buddha के बारे में बताया गया है और उनकी रिलीजियस और सोशल कंडीशंस कैसी थी। उसके बाद आते हैं Jain texts. देखिए Jain texts कौन से टेक्स्ट हैं, जो जैन धर्म से लिए गए हैं। ये किसके बारे में बताते हैं, रिलीजियस और सोशल कंडीशंस के बारे में बताते हैं कि उस समय पे India में जितने भी लोग रहते थे हमारे देश भारत में, उनकी रिलीजियस और सोशल कंडीशंस कैसी थी, यानी कि किस भगवान की पूजा करते थे, किस तरीके से रहते थे, अमीर थे, गरीब थे, कैसा उनके साथ व्यवहार होता था, ये सब किसके बारे में बताया गया है, उन, उनकी सोशल और रिलीजियस कंडीशंस के बारे में। किसमें बताया है, Jain texts में।
देन इट कम्स कि जैन टेक्स्ट कब कंपाइल हुए थे? ये हुए थे सिक्स सेंचुरी एडी में। कब? जब दूसरी जैन महासभा हुई थी, वल्लभी गुजरात के अंदर हुई थी ना, तो ये तब कंपाइल हुए थे। जैन टेक्स्ट के अंदर सिर्फ बारह अंग ही हैं जो इम्पोर्टेंट हैं। उसमें से आता है एक आता है अचरंगा सूत्र। उसके, उसमें क्या बताया गया? उसमें बताया गया है डिसिप्लिनरी रूल्स एंड रेगुलेशन। जो जैन मोंक होते हैं ना, उनके रूल्स एंड रेगुलेशन, यानी कि वो किस तरीके से रहते हैं, कैसे रहते हैं, क्या खाते हैं, वो क्या क्या फॉलो करते हैं, वो सब बताया गया है अचरंगा सूत्र के अंदर। द भगवती सूत्र में क्या बताया गया? इसमें बताया गया है Mahavira, और जो Mahavira जैन धर्म के थे ना, उन, उनके बारे में बताया गया है, और जो सिक्सटीन महाजनपद थे हमारे India में, उनकी लिस्ट दी गई है। देन नाम धमा कथा सूत्र के अंदर बताया गया है प्रीचिंग्स ऑफ Mahavira, यानी कि Mahavira जी की टीचिंग्स क्या क्या थी, कैसा इंसान को होना चाहिए, क्या क्या फॉलो करना चाहिए, क्या कर्म करने चाहिए, लालच नहीं करना चाहिए, ये सब चीज़ें किसमें बताई गई हैं? कथा सूत्र में। अंतगड़ा दसाओ और ये इसके अंदर बताया गया है जैन स्टोरीज हैं, देखिए ये जैन मोंक्स की लाइफ स्टोरीज। उसके बाद द विवाग सुयम सूत्र कंटेन्स डिस्कशंस ऑन कर्म फला, यानी कि हमें कर्म करते रहना चाहिए, उसका फल भगवान अपने आप दे देगा। ये सब किसके अंदर बताया गया है? विवाग सुयम सूत्र के अंदर। उसके बाद है भद्रबाहु चरित्र, ये किस, ये एक लाइफ स्केच है, यानी कि एक जैन आचार्य है भद्रबाहु, उनके बारे में बताया गया है। और लेटर लाइफ किसकी, जो मॉडर्न किंग थे ना चंद्रगुप्त मौर्य, उनके बारे में। From history point of view, यानी कि हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से Parikshita Parva written by Jain Acharya Hemchandra has the most important place among, यानी कि जैन टेक्स्ट के अंदर बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान है किसका, परिशिष्टता पर्वा, ये किसके द्वारा लिखा गया था, जैन आचार्य के बारे में। तो आज का लेक्चर हम यहीं कंक्लूड करते हैं। इसमें दम सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो यही है जो त्रिपिटक की किताब है, उसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। तो हम बाकी इतना ही बस। तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you so much.